अस्सलामुअलैकुम, welcome to our channel. आज की वीडियो में मैं आपको जिन jobs के बारे में बताने जा रही हूँ वो pakistan army के अंदर अनाउंस हुई हैं और ये लेडीज़ के लिए अच्छी खबर है। लेडीज़ ज्वाइन कर सकती हैं pakistan army को as an captain through lady cadet course 2021 LCC 18। अब इसकी डिटेल में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको इस तरह की jobs की अपडेट्स मिलती रहें। बेल के आइकन पर क्लिक कर दिया करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। जॉब लोकेशन है पाकिस्तान। ये पब्लिश हुई है 6 दिसंबर को, 8 जनवरी अप्लाई करने की आखिरी तारीख है। द नेशंस न्यूज़पेपर में इनका एडवर्टाइजमेंट आया है और एक्सप्रेस न्यूज़पेपर में भी आया है। pakistan army नाम है ऑर्गेनाइजेशन का। अगर आपकी तालीमी काबिलियत बैचलर्स है या मास्टर्स है तो आप इन गवर्नमेंट की फुल टाइम jobs के लिए अप्लाई कर सकते हैं। हज़ार से ज़्यादा आसामियाँ खाली हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं pakistan army को एज एन captain. इंजीनियरिंग में अगर आपने किया हुआ engineering, signals, ordnance, electrical, mechanical, information technology, computer, उसके अलावा जज, एडवोकेट जनरल, ये वो सारी फील्ड्स हैं जिसमें jobs आई हैं लेडीज़ के लिए। Qualification bachelors in relevant field, age अट्ठाईस साल से ज़्यादा ना हो, फीमेल्स ही अप्लाई कर सकती हैं जो अनमैरिड हों, जिनकी हाइट 5 फुट तक हो और वेट उनका as per body mass index हो। अब आप देख सकते हैं इनका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट जिसमें उन्होंने बताया कि join Pakistan Army as cadet course. और उसके अलावा ये जो इंजीनियरिंग वाली फील्ड है इसमें अगर आपने करना है तो अगर आपने बीई आर्किटेक्ट या फिर बीई जियो इंफॉर्मेशन इंजीनियरिंग में किया हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगली जो सिग्नल्स वाली अगर आपने करना है सिग्नल्स वाले डिपार्टमेंट में तो बीई अगर आपने किया हुआ है टेलीकॉम तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑर्डिनेंस में करना है तो बीएससी या बीई टेक्सा टेक्सटाइल इंजीनियरिंग में अगर आपने की हुई है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले डिपार्टमेंट में अप्लाई करना है तो आपने अगर बीई इन बायोमेडिकल इंजीनियरिंग या बीई इन इलेक्ट्रिकल किया हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आर्मी एजुकेशन में अगर आपने अप्लाई करना है तो अगर आपने एम ए, एम एस सी या बी एस केमिस्ट्री या हिस्ट्री में किया हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में वाले डिपार्टमेंट में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने अगर बी एस या बी ई किया हुआ है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में, साइबर सिक्योरिटी में या जियो इन्फॉर्मेटिक्स में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जज एडवोकेट के लिए अगर आपने अप्लाई करना है तो अगर आपने एल एल बी की हुई है और 2 साल का तजर्बा भी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कॉमन फीचर्स हैं कि 2.5 जी पी आपका होना चाहिए आउट ऑफ 4 या फिर 60% मार्क्स इन एनुअल सिस्टम। उसके अलावा M, M Phil, M S will be given preference और कोई थर्ड डिवीजन आपकी नहीं होनी चाहिए, सिर्फ एक सेकंड डिवीजन अलाउड है आपको पूरे अकेडमिक कैरियर में। और इसके अलावा कैंडिडेट्स जो हैं वो एच ई सी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटीज़ से पास हों और उसके अलावा मज़ीद इन्होंने बताया है कि candidates acquired qualification as private candidate is not eligible और जेंडर फ़ीमेल अप्लाई कर सकती हैं जो अनमेरिड हों, जो पाकिस्तानी सिटीज़न हों और जिनकी मिनिमम हाइट पाँच फीट हो, वेट उनका as per body mass index हो, उसके अलावा विजन उनकी जो है वो सिक्स बाय सिक्स हो। अगर आप दो दफ़ा आईएसएसबी से आउट हो चुके हैं तो आप इसके लिए इनएलिजिबल होंगे। उसके अलावा अगर आप permanently declared unfit by appeal medical board हैं तो आप नहीं अप्लाई कर सकते। उसके अलावा मज़ीद अगर आप हेपेटाइटिस बी या सी में मुब्तला हैं तो आप इसके लिए इनएलिजिबल हैं। और अगला जो है रजिस्ट्रेशन का तरीका इन्होंने बताया हुआ है। और उसके बाद रजिस्ट्रेशन आपकी आठ दिसंबर से शुरू होगी, चौबीस दिसंबर तक होगी। और आपके जो प्रिलिमिनरी टेस्ट होंगे वो अट्ठाईस दिसंबर से शुरू होंगे, आठ जनवरी तक होंगे। रिटन टेस्ट होगा आपका, प्रोफेशनल रिटन टेस्ट होगा, इंटेलिजेंस टेस्ट होगा, मल्टीपल चॉइस की फॉर्म में होगा। उसके अलावा मेडिकल टेस्ट होगा आपका, फ़िज़िकल टेस्ट होगा जिसमें 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी जो 14 मिनट में आपने करनी होगी। आईएसएसबी टेस्ट होगा एंड पे और शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को ही आईएसएसबी टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। और आईएसएसबी टेस्ट आपकी जो आर्मी की वेबसाइट है उस पर आपका कॉल अप लेटर आपको मिल जाएगा। मज़ीद इन्होंने बताया है कि जो ट्रेनिंग पीरियड होगा एट पीएमए वो सिक्स मंथ होगा आपका। और इनके सेंटर पेशावर, लाहौर, हैदराबाद, फैसलाबाद, डी I Khan, इनमें से कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब आप विज़िट करें pakistan army की website join Pakistan army dot G O V dot P K. इस वेबसाइट पे जाएं और ऑनलाइन अप्लाई कर दें इन ज़बरदस्त किस्म की jobs के लिए आखिरी तारीख से पहले पहले।